बिहार की राजनीति में Samrat Chaudhary की एंट्री कुछ ऐसी होती है जिससे यह तय हो जाता है कि अगले मुख्यमंत्री के तौर पे बीजेपी ने अपने प्रत्याशी का नाम जो है वो घोषित कर दिया है। इनकी जो एंट्री होती है धाकड़ होती है, इनके भाषण जो होते हैं वो धाकड़ होते हैं और उस वक्त तक ये भी बताया जाता है कि राजनीतिक पकड़ जो है वो भी जो इनका है वो कमाल का है। और उसके बाद धीरे धीरे जो है वो लोकसभा का चुनाव आता है और तब जो है ये पता चलता है कि Samrat Chaudhary जो है वो बिहार में कुछ खास नहीं कर सकते और धीरे-धीरे करके उनका डाउनफॉल जो है वो शुरू होता है। और यहीं से कहानी शुरू होती है कि आखिरकार Samrat Chaudhary का पतन कहां से शुरू हुआ। Samrat Chaudhary जिनका नाम आया था कि ये बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री बनेंगे, आखिरकार उन्हें प्रदेश अध्यक्ष के पद से भी हटा दिया गया। फिलहाल अभी उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन अब वो जोर नहीं देखने को मिलता जो इससे पहले Samrat Chaudhary का देखने को मिलता था। इसी के ऊपर बातचीत करने वाले हैं हम आपको, इसी के बारे में पूरी जानकारी तक आपको देने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. अगर बात किया जाए बिहार में बीजेपी के तरफ से कोई चेहरा का जो जिसके ऊपर बीजेपी ये दावा कर रही थी कि अगला मुख्यमंत्री जो है वो यही होने वाले हैं, यही चेहरा होने वाला है और अगले मुख्यमंत्री के रूप में इसी चेहरे की जो है वो तारीफें की जा रही थी। इनका डायलॉग, इनके भाषण, इनका जो रुतबा था वो कमाल का था। और उसके बाद ये नीतीश कुमार जब ये आरजेडी के साथ सरकार में थे तब नीतीश कुमार को लेके इन्होंने एक बड़ा वादा भी कर दिया कि जब तक हम इनको कुर्सी से उठा के हटा नहीं देते तब तक अपना पगड़ी नहीं उतारेंगे। और उसके बाद बिहार की राजनीति में इनके साथ साथ इनके पगड़ी के चर्चे जो हैं वो भी खूब तेज हो गए, खूब हुई। और उसके बाद लोग कहने लगे कि एक ऐसा नेता आया है जो नीतीश कुमार को कुर्सी से हटा देगा, नहीं तो अपना पगड़ी नहीं उतारेगा। और उसके बाद स्थिति और माहौल जो है वो धीरे-धीरे करके बदलने लगा। उस चार कारण के ऊपर बात करेंगे हम लोग, जिससे ये आपको पता चलेगा कि आखिरकार Samrat Chaudhary का जो एक तरीके से डाउनफॉल शुरू हुआ उसके पीछे का कारण क्या है। सबसे पहले कारण के ऊपर आते हैं, आप भी ध्यान दीजिए, और यह है कि कुशवाहा वोटरों का साथ ना मिलना। ये माना जा रहा था, इनको प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी ने बनाया भी इसलिए था कि ये कुशवाहा वोटर को अपने तरफ खींचे, और ये लगने भी लगा था कि कुशवाहा वोटर इनसे काफी प्रभावित हो रहे हैं। लेकिन इसी बीच लोकसभा चुनाव 2024 आता है और उस वक्त पता चलता है कि कुशवाहा वोटर तो आरजेडी के साथ चले गए या फिर अपने कैंडिडेट के साथ चले गए, और इसी वजह से ये माहौल हुआ कि दो चार सीटों का जो है वो बीजेपी को नुकसान हो गया और बीजेपी जेडीयू से भी कम सीटें लाई और इस वजह से कहीं ना कहीं ये माना गया कि कुशवाहा वोटर जो है वो इनकी फेवर में नहीं है, इनके साथ नहीं है, इनको अभी अपना नहीं मान रहे हैं और इसीलिए इनको लाया गया था ताकि कुशवाहा वोटर को ये साथ सके। अगर ये काम ये न कर पाए तो इस वजह से कहीं ना कहीं थोड़ी सी बेरुखी का सामना इनको बीजेपी की तरफ से भी करना पड़ा। अब आप ये बात समझिए कि वो Samrat Chaudhary जिनके ऊपर ये दाव खेला जा रहा था कि भाई ये बनेंगे बीजेपी के तरफ से लीडर, ये बनेंगे बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री, वही अगर Samrat Chaudhary के ऊपर ये लांछन लगना शुरू हो जाए, ये बात जो है वो चर्चा में आ जाए कि कुशवाहा वोटर तो इनके हैं ही नहीं, तो यहीं से शुरू हुआ इनका पतन, डाउनफॉल। इनका डायलॉग जो है वो तो काफी वायरल हो रहा था, लेकिन इनका वोट जो है वो कम देखने को मिल रहा था और इस वजह से कहीं ना कहीं बीजेपी जो है इनको थोड़ा सा दरकिनार करना शुरू कर दी है और यहीं से डाउनफॉल जो है वो शुरू हुआ लोकसभा चुनाव 2024 से, जहां पे ये बेअसर साबित हुए, इनके जात में इनकी पकड़ नहीं देखने को मिली। आखिरकार बीजेपी इसीलिए तो इनको लाया था ताकि ये जो लवकुश वाला समीकरण है नीतीश कुमार का वो इसे तोड़ सके और कुशवाहा वोटर को अपने खेमे में लेके चले आए, लेकिन इसमें जो है ये ठीक से कामयाबी हासिल नहीं कर पाया। हाँ, ये मानता हूं कि कुछ कुशवाहा इनको समर्थन देते होंगे, कुछ कुशवाहा वोटर आज भी इनके साथ होंगे, लेकिन वो जिस तरीके से जो इनकी छवि लाई गई थी एक कट्टर हिंदू नेता की, एक कुशवाहा नेता की, वो छवि जो है ठीक से अपना बरकरार और मेंटेन नहीं कर पाए और ये वजह रहा कि कुशवाहा वोटरों का इनका साथ नहीं मिला। दूसरा आप देख लीजिए, दूसरा आप देख सकते हैं, ये मैंने पहले ही बताया कि ये अपने मुरेठा को लेके चर्चा में आए थे बिहार राजनीति में। आप इनका मुरेठा इसमें देख रहे हैं, मुरेठा को लेके चर्चा में आए थे, कसम खाए थे कि भाई जब तक हम नीतीश कुमार को कुर्सी से हटा नहीं देंगे तब तक अपना मुरेठा नहीं खोलेंगे। और ये देख लीजिए इनका मुरेठा जो है वो उतर चुका है और उतरने से पहले इन्होंने कई सारी लॉजिकें भी दी, लेकिन वो लॉजिक खासकर कारगर साबित हुई नहीं। लोगों ने कहा कि भाई आपने तो वादा किया था कि आप नीतीश कुमार के साथ जो है वो नहीं जाएंगे, आप नीतीश कुमार को कुर्सी से हटा देंगे, उतार देंगे, लेकिन आप तो नीतीश कुमार के साथ जाके सरकार बना लिए। मतलब भाई वो तो वही बात हो गया कि आसमान से गिरे और खजूर पे जाके लटक गए। और यही हुआ Samrat Chaudhary के साथ, आसमान पे थे और गिरे तो खजूर पे अटक गए और अब नीतीश कुमार के साथ इनको काम करना पड़ रहा है। उसके बाद नीतीश कुमार का दबाव भी शायद पड़ा होगा कि अब पगड़ी उतार लीजिए, और अगर नीतीश कुमार का दबाव है तो काम तो करना पड़ेगा, क्योंकि वो भी जानते हैं कि बिहार की राजनीति में अगर बीजेपी को स्थापित करना है तो अभी फिलहाल एक ही राह है और वो है नीतीश कुमार। नीतीश कुमार जहां पाला बदले मामला गड़बड़ हो जाएगा और इसी वजह से जो है Samrat Chaudhary को अपना पगड़ी भी उतारना पड़ा और प्रदेश अध्यक्ष वाली कुर्सी भी छोड़नी पड़ी और अभी फिलहाल ये उप मुख्यमंत्री हैं। आगे विधानसभा के चुनाव के बाद क्या स्थिति रहती है, उसके बाद ये उप मुख्यमंत्री रहते हैं कि नहीं, ये भी अब सोचने वाली बात है। इसके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह खूब उठ रहे हैं, इसके ऊपर भी लोग बातचीत कर रहे हैं।
आइए अब तीसरे कारण के ऊपर बात कर रहे हैं और तीसरा कारण है 2024 लोकसभा चुनाव में जो है वो पूर्णतः फेल हो गए। मतलब लोकसभा का चुनाव ही इनका अग्नि परीक्षा था, यहाँ पे इनको साबित करना था, मोदी का फेस भी था, इनको बस अपने वोटरों को इक्वायर करना था और साथ-साथ इनको भी ये भी बता देना था कि भाई ये कुशवाहा के लीडर हैं, जो ये बताने में नाकामयाब रहे। अब सोचिए कि इनका जो गृह जिला रहा मुंगेर, वहां से भी ये कुशवाहाओं का वोटर ट्रांसफर कराने में नाकामयाब साबित हुए और ये साफ तौर पे देखा गया कि जो इनका इलाका रहा वहां के कुशवाहा भी जाके इनको वोट नहीं दिए, मतलब बीजेपी को वोट नहीं दिए, जेडीयू के तरफ नहीं झुका हुआ उनका। और इस वजह से ये बड़ा एक एक तरीके से देखा गया कि मोदी के फेस होने के बावजूद, मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है, इन सब के बावजूद भी ये कुशवाहा वोटर पे अपना वर्चस्व जो है वो कायम नहीं कर पाए और 2024 के लोकसभा चुनाव में पूरे फेल हो गए। हर जगह पार्टी का जो वोट शेयर है, वोट प्रतिशत है, वो कम देखने को मिला। हर जगह पे जहां जहां से बीजेपी जीती, पिछले बार में पिछली बार में जिस तरीके से उनका बढ़त था वो बढ़त देखने को नहीं मिला और कहीं ना कहीं इसकी भी जिम्मेदारी अंदरूनी तौर पे Samrat Chaudhary को तो लेनी ही थी, भले ये ऑफिशियल तौर पे डिक्लेयर ना करें, अपनी बातों को ना कहें, लेकिन अंदरूनी तौर पे जिम्मेदारी तो इन्हीं को जाती है, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष आप हैं, चुनावी रणनीतिकार आप हैं, आपको बताना है कि बिहार में भाई कौन-कौन से मुद्दे आएंगे और किसके ऊपर आपको चुनाव लड़ना है। लेकिन इसमें भी असफल नजर आए Samrat Chaudhary और इस वजह से जो है इनका डाउनफॉल शुरू हुआ और अभी भी Samrat Chaudhary जो है खुद को स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं, संभालने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप सोचिए इतने सालों बाद भी इनको खुद को संभालना पड़ रहा है और ये बड़ी मुश्किल बात है। आप प्रदेश अध्यक्ष हैं रहे, आप उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन फिर भी आप बिहार की राजनीति में खुद को स्टेबल ठीक से नहीं कर पाए, वरना सबसे बड़ा चेहरा, सबसे धाकड़ चेहरा, हिंदू हृदय सम्राट, इस तरीके की उपाधियों से इनको नवाजा जा रहा था, लेकिन अचानक से जब इनका डाउनफॉल शुरू हुआ तो बड़ी मुश्किल में घिरते हुए नजर आए Samrat Chaudhary. और अगला है कि इनके सारे प्रतिद्वंदी जो हैं इनसे ज्यादा दमदार हैं। अब इनके प्रतिद्वंदी कौन-कौन से हैं? जो जो लोग मुख्यमंत्री के रेस में हैं वो सब Samrat Chaudhary के प्रतिद्वंदी हैं। अब चाहे Chirag Paswan ही क्यों ना हो, भले इनके पार्टी के हों, लेकिन अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री के रेस में Chirag Paswan भी हैं, Tejashwi Yadav भी हैं और नीतीश कुमार तो अभी स्टेबल मुख्यमंत्री हैं भी। तो इस वजह से अगर सबसे पहले बात कर लिया जाए Tejashwi Yadav की, तो Tejashwi Yadav की जो छवि है, जो इनके समर्थक जो इनके लिए कट्टर है, जिस तरीके से Tejashwi Yadav को मानते हैं, वो प्रभाव इनके जातियों पे, यानी Samrat Chaudhary अपने जातियों पे अपना नहीं डाल पाए। मतलब जिस तरीके से Tejashwi Yadav का प्रभाव जो है वो रहा है यादव के ऊपर, वो प्रभाव कुशवाहाओं के ऊपर Samrat Chaudhary का नहीं रहा। दमदार छवि है Tejashwi Yadav की। Tejashwi Yadav को युवा भी पसंद करने लगे अब, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। एक टाइम पे ये लग रहा था कि हिंदुओं के फेवरेट बन जाएंगे, लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी इनको इन, इनकी भूल चूक देखने को मिली। अपने भाषण के लिए जाने जाते हैं, कड़े शब्दों का प्रयोग करते हैं, Tejashwi Yadav को घेरते भी हैं, लेकिन Tejashwi Yadav को की अगर बात की जाए तो अभी हाल फिलहाल इनसे बहुत ज्यादा दम रखते हैं Tejashwi Yadav. और Tejashwi Yadav की बात ऐसी ही है कि भाई इनके यादव जो हैं वो इनके साथ हैं। दूसरा चेहरा ये है Chirag Paswan का। अब Chirag Paswan को देख लीजिए, ये भले ही मोदी जी के साथ हैं, मोदी जी के हनुमान भी बताते हैं खुद को, तो ये सारे जो क्वालिटी हैं जो जिसमें जो पहले एक तरीके से Samrat Chaudhary में देखने को मिलता था, वो अपनी तरफ खींचने को, अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं Chirag Paswan. मतलब Chirag Paswan Samrat Chaudhary से ज्यादा प्रबल दावेदार है मुख्यमंत्री के। अब इससे आप समझ जाइए, पासवान वोटर Chirag Paswan के साथ हैं। बाकी अगर बात किया जाए तो युवाओं के फेवरेट बन गए हैं Chirag Paswan, जो कि Samrat Chaudhary को बनना था। अभी अगर बात किया जाए तो केंद्र में अगर देखा जाए तो ये मिनिस्टर भी हैं, केंद्रीय मंत्री भी हैं। इसके अलावा बिहार में जो इनका स्ट्राइक रेट रहा इसी लोकसभा के चुनाव में, वो हंड्रेड प्रतिशत रहा, यानी पांच में पांच सीट जीतने में कामयाब रहे Chirag Paswan. और इस वजह से इनका स्ट्राइक रेट जो है वो इनसे बेहतर हो गया Chirag Paswan का, मतलब Samrat Chaudhary से बेहतर साबित कर दिए Chirag Paswan. और अगर इस रेस में देखा जाए तो लोकसभा चुनाव से पहले तो Samrat Chaudhary चिराग से आगे थे, लेकिन अभी चिराग से पिछड़े हुए नजर आ रहे हैं। और अब यही कुछ वजह रहे जिसकी वजह से Chirag Paswan प्रदेश अध्यक्ष भी नहीं थे, नहीं रहे, और अब वो अपनी राजनीतिक स्टेबिलिटी जो है वो तलाश रहे हैं। हालांकि अभी उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन बिहार विधानसभा चुनाव जब बीतेगा उसके बाद की क्या स्थिति रहेगी, अगर बीजेपी सत्ता में आती है, एनडीए सत्ता में आती है, तो उसके बाद की क्या स्थिति रहती है, ये भी देखने वाला बात होगा। लेकिन अभी तो अभी Samrat Chaudhary को खुद को प्रूफ करने की आवश्यकता है, खुद को बिहार की राजनीति में साबित करने की आवश्यकता है, अपने स्ट्राइक रेट को और बेहतर करने की आवश्यकता है, और इनके जो कोर वोटर है कुशवाहा, उनको अपने पक्ष में करने की आवश्यकता है। अगर ये काम अभी से भी कर लेते हैं Samrat Chaudhary तो यकीनन एक बार फिर से बिहार में खुद को स्टेबल कर पाएंगे और खुद को साबित कर, कर पाएंगे। बाकी Samrat Chaudhary को लेके और जो मैंने ये विवेचना की इस, इस चीज को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कमेंट कर दीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।